हेलो दोस्तो एट जी कलासिस में आपका स्वागत है दोस्तो आज किस बीडिव में बात करेंगे कि आखिर मेरी लिस्ट आयोग कब जारी करेंगी क्योंकि आयोग ने चात्रों को अस्वासन दिया था कि बहुत जल्द जो है हम उच्छ अस्तरिय बेठाक करेंगे उसके बाद उस बेठाक में कुछ नकुछ निर्ण नहीं निकलेगा और दोस्तो आपका मेरी लेस जारी कर दिया जाएगा ऐसा आयोग ने वो भी आयोग में बेठे सचीव जी ने कहे थे लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक आयोग ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है तो इससे अच्छा यह है दोस्तों की सभी च्छात्र चूप बेठे रहने से अच्छा है कि आयोग में जाकर समय समय पर जोह किकल्या करने हमारी बहुत सारे मित्रिगन भी जोह कल आ रहे हैं आयोग पूरी खबर दोस्तों बाख वताद ने हो सकता कर आयोक के सामने धरना पर दर्शाम बीज़ दो सकती है क्योंकि बहुत सारे चात्र जो है इसका इंतिजार करें दोस्तों आप अब कब तक इंतिजार करेंगे बहुत जो बुरा जो नीउ एनस्यल के मामले में नहीं है कबसे कम उसका merit जारी कर दे उसका merit किलियर कर दे जब तर निवेंसेल का माननी होगा दोस्तों वो होट में है फैसले उसके बाद उसका merit जारी कर लेकिन ऐसा आयोगा वितक नहीं किये उठ चस्तरी बैठक में क्या हुआ अधिता कुछ भी वहाँ से खबरें आ करके नहीं निकल कर आई है तो आखिर छात्र इसका कब तक इंद्जार करेगा इतना आप समय लिए दोस्तों चात्रों ने कमेंट किया था मुझे जो कि निव अन्सेल वाले चात्र उनका यही करना था कि सबका मेरिट एक साथ आएगा चाहे निव एंसेल या कोई भी कैटिगरी को तो दोस्तों इतना आपको बता देना चाहते हैं यह निव एंसेल कब तक माननी होगा यह कोट में कब तक केस चलेगा तब तहीं चात्रों को क्या वेट करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं होगा आयो इन चाहतरों का मेरिट जारी करेगी यहांकि इन छात्रों का क्या कसूर है समझ लिजीए यहां जो बातें जो है मात्र सिर्फ नीव NCL को लेकर है अब इन छात्रों को जो इसमें घंसीता जा रहा इसे दो स्टो बहुत सारे छात्र जो है कल आरे आए अगर आप भी सक्षान है दोस्तों जरूर आएं क्योंकि सांथ आप बैठे रहने से कुछ नहीं होने वाला कम से कम एक कदम उठाइए उसके बाद ही दोस्तों कुछ ना कुछ जोए नियू फैसले निकल कर आएंगा आपका मेरिट और जर्द सजर्द आपका ज्वाइनिंग होने की परक्रियाएं कॉप्टिट होंगी दोस्तों यही कुछ कोशिस छात्र की द्वारा की जा रही है आपकी भी इतनी सच्छम होए दोस्तों आप जरूर से जरूर उसमें पार्टिसिपेट करें और मेरिट के लिए आपक तगलिव जाहिए जाप